तो हमने बढ़ा आज शुरू करना है किंड़म पंजाई पंजाई की पिटे कोई एक्जामपल बताओगे आप होगे दे यू नौ सम एक्जामपल ऑफ पंजाई या सम्भी येस्ट है और और कोई एक्जामपल इस तो है यह जुरावर आप बताओ बटाओ एनी एक्जामपल ऑफ पंजाई मश्रूम्स बचे मश्रूम्स जो है वो है मैं आपको एक मिनट दिखाती भी हूं ज़रा एक मिनट पंजाई को हम हिंदी में क्या कह रहते हैं फफूंदी तो क्या है फंजाई संजाई मैं केली father of mycology and pathology pathology होते diseases the berries father of mycology इंडियन माइकॉलोजी है बठला पंजाई है क्या है पंजाई आप पहले ध्याम से सुनना है क्रूप और यू किरियोंटिक Multicellular Multicellular ही है कुछ unicellular है such as this पंजाई आजर्दर गूप अफ यू करियोर्टिक Multicellular A-Clorophilus A-Clorophilus अजो जिसमें Chlorophil नहीं है A-Clorophilus इस लिए Non-Green kind hathrotrophic organisms, having hathroid body, halloid ka matlab, not differentiated into रूट, स्केमन, लीज, ठीक है? फादर अफ पंजाई, माइकेली, फादर अफ माइकॉलोजी एंड पिथोलोजी, ठीक है? तो क्याने समझ लो, यह समझ तो फिर लिखना है, having thaloid body, thaloid body का क्या मतलब है? not differentiated into root, stem and leaves. हमने यह क्यों कहा? क्योंकि इसको पहले हमने plants में include किया था, पंजाई के. ठीक है? फेक्रोटोफिक और्गिनीजम, having thaloid body, which perform absorptive nutrition. absorptive nutrition का क्या मतलब है? इसका मतलब है कि यह अंदर solid complex food लेके जाती है. they secrete digestive enzymes in substratum. substratum यह जहां पर रह रही है. so digestion outside and then digested food is absorbed. so that is why absorptive nutrition, तो जी तो हो गई definition, then पहले सम्झो, जो पंजाई है, पंगल हाइटे है, तो पंगल हाइटे है, तो पंगल हाइटे, branch structures, estri-na-poll, structures, thread-like, तो पंगल है, इस्टराचे, नेट्वर्क और दीज हैजिए इस पॉल्ड एस मर्सी लिए इस नेट्वर्क को कह देखते हैं मर्सी लिए दें दा हाइफे जो हाइफे है हाइफे मेहब जरूरी ने चैपका क्या है तेल वॉल बटवीन इस प्रेंट नियुक्लियन इसका क्या मतलद है यह हल्पा है जिसल यह है सक्का तो मेह है सक्का और दा हाइफा निभी सिनुसिथिक एंड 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 स्कार डाल हुए है मैं इधर थोड़ा सा बना देटी ताकि आपको यह पता चलिए कि एंड जहांपे नहीं है इसका क्या मतलद है सारे न्यूक्लियाई इकठे है तो इस इस सिनुसिथिक का मतलब है मल्टी न्यूक्लियेट एसक्टेट का मतलब है सेप्टा एक्सम् अगर सेप्टा नहीं होगा डिप्रन न्यूक्लियाई के बीच में सेप्टा नहीं होगा तो सारे न्यूक्लियर इतके एक ही साइटो प्लाज्म में होगी तो उस पंडीशन को हम क्या देते है सिनो से किखाई तो पहले यह नोट करो फिर हम आभी करते हैं तो नहीं के प्रीशन के लिए तो नहीं हुं तो हम नहीं हमादाते बिता चेल स्ट्रॉक्ट्टर और फंजाई टिपिकल यूक्रियोटिक सेम है सबसे बाहर ये सबसे समटो कि तैन्स अ कर फूपने तैन सर्थ सरीरोलAut descänge वर ये तैन सल्मेोट और ये तुपनी है ये तैन्से पूस्ञ क सक्टर्धर्धर बाहर करा ये तैन। स्ट्थम तैन साओ कि तैनिक है सबस्क्तार ये तैन्से समटस्ट्इ. ज्रेक्स है बबे Qianग के छिए फेंगा यभ ब्रेक्स है। धर्डास्म मेद्रीब lay की है वोर प्रीम थे गुए लाय और प्रेक्स, त्रीम्हमा ले यॉर। there is present a small structure called as low-massome. In the center of the cell there is present nucleus. This is nuclear membrane. This is nucleolus, continuous with the nuclear membrane is endoplasmic reticulum. endoplasmic reticulum can be nuclear membrane which is the endoplasmic reticulum. Then there are present ecology body which is the endoplasmic reticulum. which is the endoplasmic reticulum. This is mitochondria. powerhouse of crystal. Then there are present ribosomes. ribosomes are attached with RNA to form proteins. ribosome free bhi hai or RNA ke saath be attached. Then there are present glycogen. Renews. Reserved food is glycogen. And oil droplets. This is the typical structure of eukaryotic structure. eukaryotic structure. eukaryotic structure. Ichiatries. Polyzone Foly ribosome coly сообщ should eukaryote. This is oil globules, this is lactogen granules, deux this is nuclear nuclear membrane nuclear force नुकलियोलस लिक्षियोसों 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 लिक बादी दू फंगल शेल गवर्ड बाई तेल वोल तेल वोल फॉंड टाइटिन इसको क्या बोलते है फंगल जेलुलोत क्यों बोलते हैं पंगल सेललोड कि या सेलूलो जैसे प्लांक्स की सेल मॉल बनाता तो एनालोजी बना दी, काइटिन इस फंगल सेलुलोस, फॉंडोग, पॉलीमर और यू एक शूगर है, कार्बो हाइडरेट है, जिसकी एक चेन है और वो चेन क्या बना रही है, काइटिन बना रही है, उसके बाद, फंगल हाइपा मैंने बताई दिया, या तो यूने नूप्लियेटिग है, या या दे आर सिलोसिटेग, लोमासों, एक करेक्टरिस्टिक, नूप्लिय सक्टरिस्टिक लोमादेट रही है, इसकी लूपज्ये दियर ज्यूपज़ प्रासमाź myselfe, ख्यक्सरी दिफ जेड सेट लूट लुटर लुटिंगे देन्स लлеज लेड़ बन्सक्टेजर हम लिज्ट लाज़ ले लुट्रेश nearby प्रजर स्वेंग deserved về खरby लूट्चेल लeडेड व्य लाग लेड़ इन गाद में प्लज़ा हो सकता है फ्लेड लाइक स्ट्रॉक्टर में तो फ्लज़ा हुई नहीं सकता है तो फ्लज़ा में भी प्लेटेंट इन गैश रइड देन है माई टॉकॉंड्रिया इन दिश्ट पन्जाइज त्रून यूट्लियर्स बागी तो स्ट्रप्चर कहते हैं यू करियो और इसकी तरह पे स्ट्रेप्चर ठीक है लिख लोगे लेक्स्ट हम आजाते हैं बिटा नूट्रीशन इंग फंजाई अच्छा पहले एक पॉएंट लिख लो कि फंजाई आर कॉस्मोपॉलिटन हर जगा मिलती है फंजाई आर कॉस्मोपॉलिटन विच अकर्ज इन या विचार प्रेजेंट इन एर वाटर फंजाई जो है इस कॉस्मोपॉलिटन इस पाओ इंजा है वाल या इंजा बोड्य। इंडियो ने प्रफिय दें प्रफिय ने लुटे थन लुटे कोईडियो वर्म झाल्यल कायर वोणा प्रफियो प्रफियो स्वेज अवयो अब इंड अवर्स़ तो इसलिए फंगल ग्रोथ मैक्सिमम रेनी सीजन से होती है ठीक है आजकल आप यह देखो कि अपने शूज अपने बंद मतलब अल्मीरा में रखते होंगे आजकल बारिशे हैं तो इसलिए मोईस्चर तो आई जाता है और बंद अगर्मी भी है तो आप जब दो तीन महींने पाद वो शूज निकालोगे तो उसके इंदर एं ग्रीन सी लेयर होती है यह देट इस फंचा इस राइट ठीक है यह देट इस वाई देखोर पूड शुद भी कैप्ट कैप्ट इन रेफ्रिजरेटर्स प्रिजरेटर्स प्रिजरेटर्स में क्या है प्रिवेंट्स पंगल ग्रूट अगरम खाने को फ्रिज में रख दोगे तो उसको ठंडा होने में टाइम लग सकता और बंद रहता है और फ्रिज की अंदर भी जब हम खोलते बंद करते हैं तो एयर के साथ पंगल पोर्ज वहां पे जाते हैं तो वहां पर भी खाने में आपको होगे हमने तो खाना फ्रिज में रखा था फिर भी फंगल ग्रोथ होगी तो इसलिए थोड़ा ठंडा करके फिर फ्रिज में रखना है गरम गरम नहीं रखना है इसे राइं ठीके जी नेक्स्ट हम आजाते हैं नूट्रीशन इंफंटाइब तो मैंने आपको बताया था याट इस हेट्रोट्रोफिक एंड एब्सॉप्ट इंजेस्टिव नहीं है इंजेस्टिव का मतलब होता है डिजेशन इंसाइड बॉली यह एब्सॉप्टिव है टाइप्स क्या है इसकी सेप्रोविक या आप साथ में सेप्रोफिक भी लिख सकते हैं या पहरासिटिक या फिर सिंबायोटिक तो सेप्रोफाइब्स तो हम पहले बात करते हैं इधर लिख लिखते हैं सेप्रोविक पंचाइब और एक्जाम्पल आपने ब्रेड मोल्ड किया डाट इस राइजोपर्स ब्रेड मोल्ड अनदर इस लीच फ्रूट्स पे ग्रोव करती है यह ठीक है और भी बहुत चारे मश्रूम और तो अव्यरिकर अबिबल मश्रूम यह क्या है इस सप्रोविक पंजाई या सप्रोविटिक पंजाई एक ही बात है दे एब्जॉब नूट्रीशन प्रूम डेड मैटर डेड और गैनिक मैटर क्योंकि यह और्गैनिक मैटर को खा जाएंगे देफोर दे आर नेचर्स की वेंचर्स नेचर को साफ रखने की काम आती है यह पंजाई नेक्स्ट हम आ जाता है पैरासिटिक पंजाई पंजाई का क्या मतलब है यह दूसरे living organism से अपना nutrition लेती है ठीक है अधिंग रखने मंखरावेंट। मैं रखने मंखरावेंट। मैं हथे सब्सक्रावेंट। और असम्हेर डिसम्हेर थान तौप्टीजन. प्रखंपुम्पुमुर्ध प्रचब एंक बश्दर्ट का ब्रॉड़ों पावंची तौफिए तौब और द 거지म्हेर्मुर। यह दिजीज का नाम है इच पॉस्ट वा पंचाई अधर इस रेड रॉट ऑफ शूगर पिन अनदर इस रिंग वोंग डिजीज इन फ्यूम यह सब क्या है पंगल डिजीज है और आज कल आपको पता है यह ब्लैक फंगल डिजीज is aspergillosis and aspergillosis yeah i'm not aspergillosis Note कर मैं कोद right जो अज कल ब्लैकर फंगस है शीज मीं कर मैं कॉशल गया है ऐसऑ लिक लिए खती ओ स्भंटर पंगल डिजीज ऑद एग्ति कर दो थी साल आ जाता है जाते है hymye ॉटीज फंचा symbiocype için मैं ने बताया था ने उच्वली बेनिफिशियल रिलेशन्टिप पर एक्जाम्पल लाइकन्स एड मैं को राइट लाइकन्स की मैं आभी आपको फोटोग्राप दिखाऊंगी मैं लाइकन्स क्या है सब्सक्राइब लाइकन्स क्या दोनों को बेनिफिट है अल्गी को घर मिल जाता है और पंजाई को खाना मिल जाता है अल्गी के जो सेल्स है वो पंजाई के मैसीलियम के बीच बीच में रहते है ठीक है और अल्गी पोटो संथैक है इसलिए लाइकन्स में जो है घर कौन बना रहा है यह पंजाई और खाना कौन बना रहा है वो एल्गी बना रहा है रहा है अनदर इस माइको राइटा तिंबायोटिक एस्सोसियेशन तिंबीन पंजाई एंड रूट्स और पायर प्लांट्स बड़े बड़े जो प्लांट्स है पंजाई को घर मिल जाता है रूट्स में उन्हें घर मिलता है कुछ इन और्गनिक नूट्रियंट्स मिलते हैं खाना भी मिलता है घर भी मिलता है और प्लांट को क्या मिलता है प्लांट को और यह फंजाई क्या करती है बहुत सारा पानी अब्सॉब करके प्लांट को देती है नूट्रियंट्स अब्सॉब करके प्लांट को देती है तो shelter in the roots of the higher plants. Is it okay? So this is the nutrition in the fungal. Next time, my job. My job is the reproduction in fungal. Three more say, vegetative reproduction, asexual reproduction, and sexual reproduction. Vegetative reproduction by fragmentation, fungi 2P, very-very hypha, which has little pieces. And every piece is divided and grown to form the complete mycelium. That is fragmentation. That is binary fission. ये येस्ट में ही होगी, यूनिसेलूलर ओर्गेनीजम में ही, binary fission है, और तीसरा है, budding, ये भी येस्ट में है. Pregmentation किक्वी भी पंचाही में होसक्टी है. येस्टी जेटेशन ओर्गेनी, येस्टी येस्टीम में होसक्टी है. Asexual reproduction, by sports, by asexual sports, asexual reproduction means, means in which no neosis, neosis appear, reductional division, no neosis and fertilization, na neosis hootie hai, na fertilization hootie hai, khirav spores ban gai hai, asexual spores, so types of spores, asexual spores koon se hai, that is, koonidia, ya phir ham inko bolte hai, koonidio spores, pir hai, korengio spores, another is, zoo spores, koonidio spores, porengio spores, zoo spores, these are the type of asexual spores. Then, sexual reproduction in which genete formation and fertilization are. Jho zygote banta hai, zygote pones, sexual spores, koonse sexual spores hai, such as, oo spores, oo spores, sko spores, a sko spores, visidio spores, yeh sexual spores hai, और यहां पर फिर स्टार डालके आपने क्या लिखना है कि जितने भी स्पोर्ज है चाहे एसेक्श्वल चैसेक्श्वल स्पेशलाइज्ड स्ट्रॉक्चर के अंदर बनते हैं जिनको हम कहते हैं प्रूपिंग स्टॉक्चर तो पॉर्ज आर पॉर्म इन पॉर्जियो कार्ट यह एक पॉर्जियो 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 प Specialized Proofing Structures या Proofing Body ठीक है खोड़ा सा और बताएंगे Pragmentation है Breaking of Pipe Into Pieces चोटे चोटे Pieces ने Each Piece Regenerates In Two Complete Mycenae Binary Example Coincidentally For Example Rhizophus Binary Patient In Unicellular Panjai Such as Yeast So Binary Fission क्या होता है बिटा Binary Fission का मतलब है Division of the cell Into Two Equal Binary मतलब Two Fission means break तो एक पेरेंट सेल्स दो जो है डॉक्टर सेल्स ने ब्रेक करता है One parent cell Divides Into Two Equal Daughter Cells That is Called as Binary Fission उसके बाद बड़ेंट ये यीच है और ये यीच की छोटी सी आउट ग्रोथ है This is called as bud टीक है तो bud इसे Small Outgrowth Of Parents और आपने गी खुद लिखना है कि इस अपरेट सेल्स परेट सेल्स एंड ग्रोव तो फॉर्म दर कम्प्लीट लॉखें अब लिखो आज हमने यहीं तक करना है इसकी आगे डिटेल्स हम कल करेंगे इसके बाद मैं आपसे थोड़ा सा ओरल जो है वो पूचूंगी मोलरायल को बिस्टा में